गुड मॉर्निंग बच्चों, मैं दीपक पांडे आप सभी का UDAAN THE FLY के प्लेटफॉर्म पे स्वागत करता हूं। प्यारे बच्चों, पिछले क्लास में हम लोगों ने मूल अधिकार के बारे में बात किया था, तो आज हम लोग का जो टॉपिक है मूल कर्तव्य है, फंडामेंटल ड्यूटीज। हम लोगों ने अधिकारों को तो समझ लिया कि अधिकार जो है क्या क्या हैं, कौन कौन से अधिकार हैं, जिसमें हम लोगों ने समानता का अधिकार, स्वतंत्रता का अधिकार, उसके अलावा हम लोगों ने शोषण के विरुद्ध अधिकार, धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार, संस्कृति एवं शिक्षा संबंधी अधिकार एवं संवैधानिक उपचारों के अधिकार के बारे में हम लोगों ने बात किया पिछले क्लास में। आज हम लोग का जो सब्जेक्ट है वो सब्जेक्ट है भाग चार का मूल कर्तव्य। मूल कर्तव्य से क्वेश्चन अक्सर बहुत सारे पूछे जाते हैं। अभी पिछले संडे को जो है आईएएस का एग्जाम था, उसमें भी क्वेश्चन पूछे गए। तीन चैप्टर से क्वेश्चन आए हैं, बहुत अच्छे क्वेश्चन आए हैं, आसान क्वेश्चन आए हैं। जैसे आपको दिखेगा प्रियम्बल से क्वेश्चन, आपको डीपीएसपी से दिखेगा, आपको मूल अधिकार से दिखेगा और मूल कर्तव्य से भी दिख रहे हैं प्रश्न। तो कहने का मतलब ये है कि आज हम लोग का ये टॉपिक है सबसे आसान टॉपिक है, कोई इसमें टफ नहीं है, कॉन्सेप्ट को समझना है। पाँच से सात आठ प्रकार के प्रश्न बनते हैं, वो पाँच आठ प्रकार के हम लोग प्रश्न सीख लेंगे तो क्वेश्चन उसी में से आने हैं, उससे बाहर क्वेश्चन आने नहीं है। तो आइए देखते हैं मूल कर्तव्य। सबसे पहले हमको ये समझना होगा कि मूल कर्तव्य बेसिकली होता क्या है। सबसे पहले यह समझना होगा कि यह मूल कर्तव्य होता क्या है। तो मूल कर्तव्य पे आइए हम लोग देखते हैं। तो मूल कर्तव्य के बारे में हम लोग क्या करेंगे, बात करेंगे। कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम था, उसके वजह से जो है चीज़ें रुकी हुई थी। तो आइए देखते हैं मूल कर्तव्य के बारे में। तो मूल कर्तव्य जो होता है वह भारतीय संविधान में नागरिकों को दिया गया है। कर्तव्य बाध्यकारी नहीं होते, लेकिन अधिकार और कर्तव्य के मध्य संतुलन स्थापित करने के लिए कर्तव्यों का जितना महत्व है उतना ही अधिकारों का भी महत्व है। ऐसा नहीं है कि हम अपने अधिकार के प्रति क्या हों, जागरूक हों, और कर्तव्य का बारी आए तो कर्तव्य के प्रति जागरूक ही न हो। एक सभ्य समाज, एक समृद्धि समाज में ये चीज़ें दिखाई हो, दिखाई देनी चाहिए कि दोनों के मध्य क्या हो, संतुलन हो। तो आइए पहले हम लोग देखेंगे कि किस किस प्रकार से मूल कर्तव्य से प्रश्न बनते हैं। तो मूल कर्तव्य से जो प्रश्न बनने की संभावना है वो क्या है। सबसे पहले जो प्रश्न बनता है मूल कर्तव्य से कि मूल कर्तव्य को किस भाग में रखा गया है। उसके बाद मूल कर्तव्य के लिए कौन सा अनुच्छेद है, मूल कर्तव्यों को भारतीय संविधान में कब शामिल किया गया, मूल कर्तव्यों को किस समिति के सिफारिश पर शामिल किया गया? मूल कर्तव्यों को जब शामिल किया गया तो उस समय कौन सा संविधान संशोधन किया गया, और जो संविधान संशोधन किया गया वह संविधान संशोधन कब किया गया? जब संविधान संशोधन करके मूल कर्तव्यों को भारतीय संविधान में जोड़ा गया तो उस समय कितने मूल कर्तव्य थे और वर्तमान में कितने मूल कर्तव्य हैं, इन सभी विषयों पर क्या करना है, हम लोगों को बात करना है। तो आइए, इतने प्रकार के प्रश्न हैं, ये क्वेश्चन अक्सर एग्जाम में क्या किए जाते हैं, पूछे जाते हैं, तो हम लोग डिस्कशन क्या करते हैं, यहीं से स्टार्ट करते हैं। तो जो अब हम लोग का टॉपिक होगा, टॉपिक यही है कि चीज़ों को जो है कैसे समझा जाए और कैसे टॉपिक का यूज करके हम लोग आगे बढ़ना है। तो सबसे पहले प्रश्न यह समझना है किसके बारे में बात कर रहे हैं हम लोग, तो मूल कर्तव्य के बारे में बात कर रहे हैं। मूल कर्तव्य के बारे में, फंडामेंटल ड्यूटीज के बारे में क्या कर रहे हैं, बात कर रहे हैं। और इन मूल कर्तव्यों को जैसे पूछा जाए, पहला प्रश्न जो पहला क्वेश्चन बनेगा कि मूल कर्तव्यों को किस भाग में रखा गया है, तो जो मूल कर्तव्य हैं उन मूल कर्तव्यों को भारतीय संविधान के भाग चार क में रखा गया है। चार क या फोर ए में जो है क्या किया गया है, रखा गया है। दूसरा प्रश्न, दूसरा प्रश्न यह है कि मूल कर्तव्यों को भारतीय संविधान में किस समिति के सिफारिश पर शामिल किया गया या किस समिति की अनुशंसा पर शामिल किया गया, तो उस समिति का नाम था स्वर्ण सिंह समिति। स्वर्ण सिंह समिति, स्वर्ण सिंह समिति के सिफारिश पर क्या किया गया, इसे शामिल किया गया। उसके बाद तीसरा प्रश्न, मूल कर्तव्यों को किस अनुच्छेद में रखा गया है, तो इसे अनुच्छेद इक्यावन क में रखा गया है। अनुच्छेद इक्यावन क में क्या किया गया, इसे रखा गया है। तो मूल कर्तव्य को किस अनुच्छेद में रखा गया है, अनुच्छेद इक्यावन क। पहला प्रश्न किस भाग में रखा गया है, भाग चार क। किस समिति के सिफारिश पर शामिल किया गया, तो स्वर्ण सिंह समिति या सरदार स्वर्ण सिंह समिति के सिफारिश पर शामिल किया गया। किस अनुच्छेद में रखा गया है, तो अनुच्छेद इक्यावन क। कब शामिल किया गया मूल कर्तव्यों को भारतीय संविधान में, कब शामिल किया गया, तो मूल कर्तव्यों को भारतीय संविधान में कब शामिल किया गया, तो मूल कर्तव्यों को भारतीय संविधान में 1976 में शामिल किया गया। कब किया गया, उन्नीस सौ छिहत्तर, नाइनटीन सेवेंटी सिक्स में शामिल किया गया। फिर उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, मूल कर्तव्य किस संविधान संशोधन के द्वारा शामिल किए गए भारतीय संविधान में? तो बयालीसवां संविधान संशोधन, बयालीसवां संविधान संशोधन के द्वारा क्या किया गया, इसे भारतीय संविधान में शामिल किया गया। बयालीसवां संविधान संशोधन अधिनियम 1976 के द्वारा क्या किया गया, इसे शामिल किया गया। ये देखिए, ये चार पांच प्रकार के प्रश्न हैं, यहीं से क्वेश्चन क्या किए जाते हैं, पूछे जाते हैं। तो हम लोग आगे चलते हैं। तो जो हम लोग का नेक्स्ट क्वेश्चन बनेगा, आइए उस पर चर्चा करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यह बनता है कि जब 1976 में मूल कर्तव्यों को भारतीय संविधान में शामिल किया गया तो उस समय मूल कर्तव्यों की संख्या कितनी थी? तो उस समय जो एफडी थे, एफडी, एफडी की संख्या या मूल कर्तव्यों की संख्या जो थी वो कितनी थी? दस। दस प्रकार के मूल कर्तव्य थे 1976 में जब इसको भारतीय संविधान के भाग चार क के अनुच्छेद इक्यावन क में रखा गया। फिर पूछा गया कि वर्तमान में मूल कर्तव्यों की संख्या कितनी है, तो वर्तमान में जो मूल कर्तव्य हैं, वर्तमान में जो एफडी हैं, उनकी संख्या है दस धन एक मीन्स ग्यारह। तो एक कब बढ़ा? एक जो बढ़ा वह छियासीवां संविधान संशोधन, संविधान संशोधन अधिनियम 2002, 2002 में क्या बढ़ा? एक पेरेंट्स, अभिभावकों के लिए मूल कर्तव्य जोड़ा गया। माता पिता या अभिभावकों का यह कर्तव्य निश्चित किया गया कि अभिभावकों का यह कर्तव्य है कि वह 6 से 14 वर्ष तक के बच्चों के लिए शिक्षा की व्यवस्था करें, यह उनका कर्तव्य है। इसे कब शामिल किया गया? तो इसे 2002 में शामिल किया गया। किस अमेंडमेंट के द्वारा किया गया? छियासीवां अमेंडमेंट के द्वारा, 86 अमेंडमेंट कॉन्स्टिट्यूशनल एक्ट के द्वारा क्या किया गया, इसे 2002 में शामिल कर लिया गया। देखिए, मूल कर्तव्य से जितने प्रकार के प्रश्न बनते हैं हमने उसको आपको बता दिया, इसी में से क्वेश्चन आने हैं, इससे बाहर आने नहीं हैं। तो आइए हम लोग टॉपिक को क्या करते हैं, डिस्कस करते हैं। बहुत छोटा टॉपिक है और क्वेश्चन यहाँ से आने की संभावनाएं जो है हंड्रेड परसेंट होती है। आप देखिएगा अभी संडे को आने वाले कमिंग संडे को पीसीएस का एग्जाम है और वहाँ जो है मूल कर्तव्यों से क्वेश्चन आपको हंड्रेड परसेंट क्या होगा, दिखेगा। तो आइए हम लोग जो है चीज़ों को आगे बढ़ाते हैं।
आइए चलते हैं हम लोग। तो हमने बताया आपको, हमने बताया कि आज हम लोग बात कर रहे हैं किसके, भाग चार क के बारे में। और भाग चार में अनुच्छेद इक्यावन क जो है वह कुछ किससे संबंधित है, तो वह मूल कर्तव्य से संबंधित है। यह मूल कर्तव्य किसको प्राप्त है, तो यह मूल कर्तव्य भारतीय नागरिकों को क्या है, प्राप्त। भारतीय नागरिकों को प्राप्त है मूल कर्तव्य, जिसे कहाँ रखा गया है, तो भाग चार क में रखा गया है। किस अनुच्छेद में रखा गया है, अनुच्छेद इक्यावन क में रखा गया है। उनतीस मई उन्नीस सौ अठहत्तर नहीं है, यहाँ पे इसको उन्नीस सौ छिहत्तर कर लीजिए, नाइनटीन सेवेंटी सिक्स कर लीजिए। उन्नीस सौ छिहत्तर को संवैधानिक सुधारों पर अनुशंसाएं देने के लिए सरदार स्वर्ण सिंह समिति, अभी हमने बताया सरदार स्वर्ण सिंह समिति का क्या किया गया, गठन किया गया। और इन्हीं सरदार स्वर्ण सिंह समिति ने अपनी सम, अपने रिपोर्ट में, ये संपत्ति नहीं है, अपने रिपोर्ट में इन्होंने क्या किया, आठ प्रकार के मौलिक कर्तव्यों का सुझाव दिया। लेकिन आठ प्रकार के मौलिक कर्तव्य शामिल नहीं हुए, बल्कि दस मौलिक कर्तव्यों को क्या किया गया, शामिल किया गया। ये जो दस मौलिक कर्तव्य शामिल हुए स्वर्ण सिंह समिति की अनुशंसाओं के आधार पर बयालीसवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर द्वारा अनुच्छेद इक्यावन का संविधान में जोड़ा गया तथा संविधान में दस मौलिक कर्तव्य क्या किए गए, शामिल किए गए। इसके बारे में हम लोगों ने अभी बात किया जस्ट कि कौन सी समिति थी, तो समिति का नाम क्या था, सरदार स्वर्ण सिंह समिति। सरदार स्वर्ण सिंह समिति किससे संबंधित था, तो यह जो है मूल कर्तव्यों से संबंधित था। किस भाग में है, तो भाग चार क में है। किस अनुच्छेद में है, अनुच्छेद इक्यावन क में है। उस समय कितने उन्नीस सौ छिहत्तर में मूल कर्तव्य थे, तो दस प्रकार के मूल कर्तव्य थे। इन सब चीज़ों के बारे में हम लोगों ने डिस्कस कर लिया। और एक क्वेश्चन और पूछा जाता है कि मूल कर्तव्यों को कहाँ से लिया गया है, तो मूल कर्तव्यों को रूस से लिया गया है। कहाँ से, रूस से लिया गया है या सोवियत संघ से, पूर्व सोवियत संघ से क्या किया गया है, इसको लिया गया है। तो ये भी याद रख लीजिए, बहुत क्वेश्चन पूछा जाता है। उसके बाद नेक्स्ट, वर्ष 2002 से पहले कितने मूल कर्तव्य थे? 10 मूल कर्तव्य थे। उसके पश्चात 2002 में छियासीवां संविधान संशोधन अधिनियम के द्वारा एक मौलिक कर्तव्य और जोड़ दिया गया। अतः अब मूल कर्तव्यों की संख्या बढ़कर कितनी हो गई? 11। 10 में एक मूल कर्तव्य छियासीवां संविधान संशोधन अधिनियम 2002 के द्वारा जोड़ दिया गया। तो इस प्रकार मूल कर्तव्यों की संख्या 2002 में कितनी हो गई? 11 मूल कर्तव्य हो गए। नेक्स्ट चलते हैं हम लोग। तो संविधान में कौन-कौन से मूल कर्तव्य हैं, आइए उसके बारे में हम लोग देखते हैं। ये संविधान में मूल कर्तव्य हैं। तो जो पहला मूल कर्तव्य है क्या है कि संविधान का पालन करके और उसके आदर्शों, संस्थाओं, राष्ट्रध्वज और राष्ट्रगान का आदर करें। तो संविधान का भी आदर करें। अगर आप भारत के नागरिक हैं तो संविधान का आदर करने के अलावा आपको राष्ट्रगान का सम्मान करना चाहिए, राष्ट्रध्वज का सम्मान करना है और उससे संबंधित जो संवैधानिक संस्थाएं हैं उन संस्थाओं का भी क्या करना है, सम्मान करना है। इन सभी चीज़ों को मौलिक कर्तव्यों के अंतर्गत क्या किया गया है, रखा गया है। उसके बाद दूसरा मौलिक कर्तव्य, स्वतंत्रता के लिए हमारे राष्ट्रीय आंदोलन को प्रेरित करने वाले उच्च आदर्शों को हृदय में सजोए रखें। ये कौन से लोग हैं? अगर आपने इतिहास पढ़ा होगा तो इतिहास में पढ़ने के दरमियान आपने यह देखा होगा कि 1947 से पहले भारत में किसका शासन था? तो 1947 से पहले भारत में अंग्रेजों का शासन था। भारतीय व्यवस्था अंग्रेजों की क्या थी? गुलाम थी। और भारत के लिए जो भी कार्य करना था वह अंग्रेजों के रहमो करम पे था। अंग्रेज चाहेंगे तो विकास होगा और नहीं चाहेंगे तो नहीं। लगभग 200 वर्षों तक जो है अंग्रेजों ने भारत के ऊपर शासन किया और इस 200 वर्षों के दरमियान बहुत सारे ऐसे व्यक्तित्व हुए जिन्होंने अंग्रेजों से स्वतंत्रता दिलाने के लिए अपनी जान तक क्या कर दी, न्यौछावर कर दी। ये वही राष्ट्रीय आंदोलन में जो प्रेरित जो व्यक्तित्व थे उन्हीं व्यक्तित्व की बात कर रहा है, उन्हीं व्यक्तित्व के आदर्शों और वैसे व्यक्तियों के विचारों को और वैसे व्यक्तियों को हमको अपने हृदय में क्या करना है, सजोए रखना है। इनको भी क्या किया गया है, मूल कर्तव्यों के अंतर्गत शामिल किया गया है। नेक्स्ट तीसरे पे आ जाते हैं हम लोग। ये जो तीसरा मूल कर्तव्य है यह क्या कह रहा है? तीसरा मूल कर्तव्य है यह यह बता रहा है कि भारत की संप्रभुता, भारत की एकता और भारत की अखंडता की रक्षा करे और उसे अक्षुण्ण बनाए रखे। भारत की संप्रभुता, सोवेनिटी, सोवेनिटी के बारे में हम लोगों ने चर्चा किया है। सोवेनिटी का मतलब होता है कि एक ऐसी सर्वोच्च इच्छा जिसके माध्यम से कोई भी राज्य अपने आंतरिक सीमा के अंतर्गत किसी प्रकार की योजनाओं को, किसी भी प्रकार के कानून का निर्माण कर सकता है और साथ ही वह दूसरे देशों से अपने रिश्तों को बेहतर कर सकता है। इसमें किसी भी प्रकार का तीसरी शक्ति का हस्तक्षेप नहीं होगा, क्योंकि भारत एक क्या है, संप्रभु राज्य है। ये जो संप्रभुता, ये शक्ति है, इसको लंबे समय तक बनाए रखना भी एक प्रकार की क्या है, सबसे बड़ी चैलेंज है, चुनौती है। तो संप्रभुता को लंबे समय तक बनाए रखने के लिए उसमें नागरिकों का भी बहुत महत्वपूर्ण रोल होता है। तो ये मूल कर्तव्य के रूप में रखा रखा गया है कि संप्रभुता को बनाए रखें, देश के अंतर्गत एकता और अखंडता को बनाए रखें। देश में अनेकों धर्मों के लोग रहते हैं, अनेक जातियों के लोग रहते हैं और इन धर्मों, अनेक धर्मों और अनेक जातियों को मिल के रहना है, एकता यूनाइट के साथ रहना है, जिससे भारत की एकता अखंडता क्या रहे, बनी रहे। यह सभी नागरिकों का क्या है, कर्तव्य है। <coughs> नेक्स्ट नेक्स्ट आते हैं चार नंबर पे। चार नंबर पे कह रहा है देश की रक्षा करें और आह्वान किए जाने पर राष्ट्र की सेवा करें। इसका मतलब क्या है? कह रहा है कि देश की रक्षा करें, ये आपका मौलिक कर्तव्य है उस देश का नागरिक होने के नाते कि ज़रूरत पड़ने पर आप क्या करें, देश की रक्षा करें और आह्वान किए जाने पर देश की रक्षा के लिए आप तत्पर रहें और वहाँ पे जाके क्या करें, देश की रक्षा के लिए अपने आप को न्यौछावर कर दें। इसको भी कर्तव्य के रूप में क्या किया गया है, रखा गया है। उसके अलावा पाँच नंबर, पाँच नंबर यह कह रहा है कि भारत के भारत के सभी लोगों में समरसता और समान भ्रातृत्व की भावना का निर्माण जो धर्म, भाषा और प्रदेश या वर्ग आधारित सभी भेदभाव से परे हो, ऐसी प्रथाओं का त्याग करे जो स्त्रियों के सम्मान के विरुद्ध हो। कह रहा है कि अगर भारतीय व्यवस्था को समरसता के साथ क्या करना है, चलाना है, तो उसमें सभी धर्मों के लोगों को एक साथ मिलकर चलना पड़ेगा और ऐसी व्यवस्था का, ऐसी प्रथा का हमको क्या करना है, विरोध करना है, जो प्रथा या जो भी व्यवस्था वह स्त्रियों के विरुद्ध हो, स्त्रियों के विरुद्ध हो या स्त्रियों के सम्मान के विरुद्ध हो, ऐसी प्रथाओं का हमको क्या करना है, विरोध करना है। इसको भी किसके अंतर्गत रखा गया है, मौलिक कर्तव्यों के अंतर्गत रखा रखा गया है। ये हम लोग का पांचवा मौलिक कर्तव्य है।
छह नंबर, छह नंबर क्या कर रहा है, हमारी सामाजिक संस्कृति की गौरवशाली परंपरा का महत्व समझें और उसका परीक्षण करें। हमारे प्राचीन समय के जो भी इतिहास रहे हैं उन इतिहासों का क्या करना है, सम्मान करना है। उन इतिहास में अगर आप पढ़ेंगे तो संस्कृतियों का धीरे धीरे कैसे कैसे विकास हुआ है, सभ्यताएं आई हैं, इन सभी संस्कृति और सभ्यताओं को भी क्या करना है, हमको बनाए रखना है। तो गौरव उनकी परंपराओं को क्या करना है, याद रखना है, उनको सजोए रखना है, इनको भी मूल कर्तव्यों के अंतर्गत क्या किया गया है, शामिल किया गया है। तो ये सब मूल कर्तव्य हैं, इन मूल कर्तव्यों को थोड़ा सा आपके, आपको क्या करना है, ध्यान में रखना है। कुछ मूल कर्तव्य ऐसे हैं जो डीपीएसपी से मैच करते हैं, तो वहाँ पे आपको ये भी ध्यान रखना है कि ऐसा तो नहीं है कि वो मिलते रहे, आपको लगेगा कि ये डीपीएसपी है लेकिन वास्तव में डीपीएसपी नहीं रहेंगे, मूल कर्तव्य रहेंगे। तो आपको इसको ध्यान में रखना है कि कौन से डीपीएसपी है कौन से मूल कर्तव्य है। नेक्स्ट, प्राकृतिक पर्यावरण। प्राकृतिक पर्यावरण जिसके अंतर्गत वन, फॉरेस्ट, झील, नदी, लेक, रिवर, वन्य जीव और उनकी रक्षा और संवर्धन करें तथा प्राणी मात्र के प्रति दया भाव रखें। तो वन, प्रकृति के जो फॉरेस्ट वन्य जीव हैं, उसके अलावा उसके अलावा जो प्राणी हैं उनके प्रति क्या करना है, आपको दया भाव का भावना रखना है। इन सभी चीज़ों को क्या करना है, मूल कर्तव्यों के रूप में रखा गया है, जिसको आपको क्या करना है, जिसका सम्मान करना है। आठवां, वैधानिक दृष्टिकोण, वैज्ञानिक दृष्टिकोण, मानववाद और ज्ञानार्जन सुधार की भावना का विकास करें। तो वैज्ञानिकता को बढ़ाएंगे तो तर्क का विकास होगा, तर्क का विकास होगा तो आप किसी चीज़ को लॉजिक के साथ उसका एनालिसिस करेंगे, लॉजिक के साथ एनालिसिस करेंगे तो जो विकास में क्या होगा, सहायक होगा। तो इस प्रकार ऐसे मूल कर्तव्य वैज्ञानिकता को बढ़ाने के लिए भी रखे गए हैं, तो इसको भी क्या करना है, आपको मूल कर्तव्यों के रूप में देखना है। नेक्स्ट, दस नंबर, सार्वजनिक संपत्ति को सुरक्षित रखें और हिंसा से दूर रहें। सार्वजनिक संपत्ति अगर आपको याद होगा, जब भी नागरिकों के द्वारा कोई आंदोलन किए जाते हैं तो सबसे जो चैलेंज होता है कि सार्वजनिक संपत्ति को कैसे बचाया जाए, और उस समय सबसे ज़्यादा नुकसान किसी का होता है तो सार्वजनिक संपत्ति का होता है। तो हमको मेरा यह भी कर्तव्य है कि सार्वजनिक संपत्ति का नुकसान न्यूनतम हो या हो ही नहीं, तो हिंसा से भी हमको दूर रहना है और सार्वजनिक संपत्ति का सम्मान करना है, उसको नुकसान नहीं पहुंचाना है। तो इसको भी क्या करना है, ध्यान रखना है, इसको भी मौलिक कर्तव्य के रूप में रखा गया है। ग्यारहवां, सॉरी दसवां, व्यक्तिगत और सामूहिक गतिविधियों के सभी क्षेत्रों में उत्कर्ष की ओर बढ़ने का सतत प्रयास करें, जिससे राष्ट्र निरंतर बढ़ते हुए प्रयत्न और उपलब्धि की नई ऊंचाइयों को छू ले।
तो देश के विकास के लिए जो जो भी चीज़ें ज़रूरी हैं उसको भी मूल कर्तव्य के रूप में रखा गया है। ऐसे मूल कर्तव्यों का आपको सम्मान करना है। हालांकि बाध्यकारी नहीं है, लेकिन बाध्यकारी नहीं है तो इसका मतलब ये नहीं है कि आप मूल मौलिक कर्तव्यों के बारे में ध्यान न दें। तो मौलिक कर्तव्यों के बारे में ध्यान देना है और कर्तव्य और अधिकार के मध्य संतुलन बना के चलना है। नेक्स्ट ग्यारह, ग्यारह नंबर क्या कह रहा है, अभिभावकों का यह कर्तव्य होगा कि वह अपने छः से चौदह वर्ष तक के बच्चों के लिए शिक्षा का क्या करेंगे, प्रावधान करेंगे। ये जो अभिभावक हैं, जो माता पिता हैं, इनका यह कर्तव्य होगा कि यह अपने बच्चों छः से चौदह वर्ष तक के बच्चों के लिए क्या करें, शिक्षा की व्यवस्था करें, जिससे बच्चे शिक्षित हो सकें और देश के विकास में अग्रणी भूमिका क्या कर सकें, निभा सकें। तो ये मौलिक कर्तव्य थे, ग्यारह प्रकार के मौलिक कर्तव्य जिसके बारे में हम लोगों ने चर्चा किया। हम लोगों ने यह देखा, एक बार रिवीजन करा देते हैं, इससे बाहर इससे क्वेश्चन आने नहीं है, इतना मोर देन सफिशियंट है आपके लिए। आप इतना रिवीजन कर लेंगे दस मिनट में, आपका इससे बाहर क्वेश्चन नहीं आएगा। फिर से मैं एक बार रिवीजन करा दे रहा हूँ। मौलिक कर्तव्यों को किस भाग में रखा गया है, तो मौलिक कर्तव्यों को भाग चार क में रखा गया है। मौलिक कर्तव्यों के लिए कौन सा अनुच्छेद है, तो अनुच्छेद इक्यावन क है। मौलिक कर्तव्यों को कब शामिल किया गया, तो मौलिक कर्तव्यों को उन्नीस सौ छिहत्तर में शामिल किया गया। उन्नीस सौ छिहत्तर में कितने मौलिक कर्तव्य थे, तो उन्नीस सौ छिहत्तर में दस प्रकार के मौलिक कर्तव्य थे। ये जो उन्नीस सौ छिहत्तर में मौलिक कर्तव्यों को शामिल किया गया, उस समय कौन सा संविधान संशोधन किया गया, तो बयालीसवां संविधान संशोधन किया गया। किस समिति की सिफारिश पर मौलिक कर्तव्यों को शामिल किया गया, स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिश पर मौलिक कर्तव्यों को शामिल किया गया। वर्तमान में या आज के परिप्रेक्ष्य में मौलिक कर्तव्यों की संख्या कितनी है, तो ग्यारह प्रकार के मौलिक कर्तव्य है। दो हज़ार दो में ग्यारहवां मौलिक कर्तव्य जोड़ा गया छियासीवां संविधान संशोधन दो हज़ार दो के द्वारा। यह अभिभावकों के कर्तव्य है कि वह अपने बच्चों छः से चौदह वर्ष तक के बच्चों के लिए क्या करें, शिक्षा का प्रोविजन करें, शिक्षा की व्यवस्था करें। ये सभी प्रकार के प्रश्न थे जिसको हम लोगों ने डिस्कस कर दिया। इससे बाहर क्वेश्चन आने नहीं है मौलिक कर्तव्य, तो इतना मोर देन सफिशियंट है। इससे आगे आप सोचने का बात न करें, आपको एग्जाम क्वालिफाई करना है, अधिक से अधिक और सारे टॉपिक हैं उनको भी डिस्कस करना है। तो मौलिक कर्तव्य में इतना ही, जितने प्रकार के फैक्ट हमने बताया उसको आप रिवीजन करिए, क्वेश्चन उसी से आने हैं, उससे बाहर नहीं आने हैं। धन्यवाद। आज हम लोगों का क्लास यहीं तक। आगे का वीडियो हम लोग का जो क्लास होगा, राष्ट्रपति का क्लास होगा या डीपीएसपी का क्लास होगा, दोनों के बारे में हम लोग क्या करेंगे, चर्चा करेंगे। धन्यवाद।